Hello everyone, welcome to Complex Engineering. तो अभी हम लोग डिस्कस करेंगे Kirchhoff's Current law के बारे में, जिसको किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ भी बोला जाता है या फिर बोल सकते हैं किरचॉफ्स जंक्शन लॉ। तो किरचॉफ्स ने बेसिकली दो लॉ दिए थे। पहला लॉ होता है उसको हम लोग बोलते हैं जंक्शन लॉ या फिर बोल सकते हैं करंट लॉ या फिर बोल सकते हैं किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ। और दूसरा जो लॉ होता है उसको हम लोग बोलते हैं किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ या फिर बोल सकते हैं किरचॉफ्स लूप रूल। तो यहाँ पर ये किरचॉफ्स ने जो हमें जो दो लॉ दिया है, इसकी रिक्वायरमेंट क्या है कि किसी भी सर्किट में जो करंट फ्लो हो रहा होगा उसको हम लोग कंप्यूट कर सकते हैं with the help of this law. तो फर्स्ट लॉ समझने से पहले यहाँ पर हमें पता होना चाहिए जंक्शन का मतलब क्या होता है। जंक्शन एक ऐसा पॉइंट होता है, जंक्शन एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पर दो से ज़्यादा वायर्स आके कनेक्टेड हो या फिर दो से ज़्यादा लाइन आके जहाँ पर कनेक्टेड होती है उसको हम लोग बोलते हैं जंक्शन, जैसे कि रेलवे जंक्शन। तो एक पर्टिकुलर पॉइंट जहाँ पर दो से ज़्यादा वायर कनेक्टेड हो उसको हम लोग बोलेंगे जंक्शन इलेक्ट्रिकल सर्किट में। तो यहाँ पर हमने कंसीडर किया ये पर्टिकुलर पॉइंट, ये पर्टिकुलर पॉइंट पर तीन वायर कनेक्टेड है, तो ये पर्टिकुलर पॉइंट को हम लोग बोलेंगे जंक्शन। सिमिलरली ये वाला जो पॉइंट है ये पर्टिकुलर पॉइंट के साथ तीन वायर कनेक्टेड है जिसको हम लोग बोलेंगे जंक्शन। ये वाले पॉइंट के साथ भी तीन वायर कनेक्टेड है जिसको हम लोग बोलेंगे जंक्शन। जैसे कि मैंने डिस्कस किया ये जो लॉ है किरचॉफ्स लॉ, इसको ये जो लॉ था इसको एक पर्सन ने दिया था जिसका नाम था गुस्ताफ रॉबर्ट किरचॉफ, जो कि जर्मन फिजिसिस्ट थे। तो किरचॉफ फर्स्ट लॉ के हिसाब से algebraic sum of the current meeting at a point और at a junction in electric circuit is always remain zero. तो स्टेटमेंट आपको अभी नहीं समझेगा, और जो स्टेटमेंट होता है इसको हम लोग कुछ इस तरीके से भी बोलते हैं। फर्स्ट लॉ का statement, sum of the incoming current is equal to sum of the outgoing current. तो ये जो स्टेटमेंट है इसके बारे में हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, पहले हम लोग फंडामेंटल चीज़ों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर हमने कंसीडर किया वी पोटेंशियल डिफरेंस, यहाँ पर हमने कंसीडर किया एक रेसिस्टेंस और यहाँ पर हमने कनेक्ट किया एक रेसिस्टेंस। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें वी पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से फ्लो होगा आई वन करंट, ये जो आई वन करंट है वो ये जंक्शन पर आके मिलेगा। ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है इसको हम लोग बोलेंगे जंक्शन, क्योंकि ये पर्टिकुलर पॉइंट के साथ तीन वायर कनेक्टेड है, हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये जो आई वन करंट होगा ये जंक्शन पर आएगा, फिर उसके बाद दो पार्ट में स्प्लिट हो जाएगा, लेट से I three current और आई टू करंट। तो जो आई टू करंट है वो ये वाले रेसिस्टेंस के थ्रू फ्लो कर रहा है और जो I three current है वो ये वाले रेसिस्टेंस के थ्रू फ्लो कर रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं ये जो आई वन करंट होगा वो बराबर में होगा आई टू करंट और I three current के, क्योंकि I three current और आई टू करंट को जब हम लोग दोनों को मिलाए तो उस केस में हमें मिलेगा आई वन करंट, क्योंकि आई वन करंट ये जंक्शन पर आने पर, ये जंक्शन पर आने के बाद दो पार्ट में टूट जा रहा है, एक आई, I three current और दूसरा आई टू करंट। जब हम लोग ये दोनों करंट को मिला दे फिर से जोड़ दे तो उस केस में हमें मिल जाएगा I one current. तो हम लोग बोल सकते हैं जो I one current होगा वो बराबर में होगा I two current plus I three current के।
अब इसको हम लोग थोड़ा और एनलार्ज करके ड्रॉ करते हैं फिगर को। ये जो फिगर है इसको हमने जूम करके कुछ इस तरीके से ड्रॉ किया। यहाँ पर ये वाला जो वायर है इसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया, और ये वाला जो वायर है जिसमें से आई टू करंट फ्लो कर रहा है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया, और ये वाला जो वायर है जिसमें से I three current flow कर रहा है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। तो I one current ये वाले वायर के थ्रू फ्लो कर रहा है, फिर उसके बाद आई टू करंट ये वाले वायर के थ्रू फ्लो कर रहा है, मतलब जो जंक्शन के पहले का जो वायर है वहाँ से I one current flow कर रहा है तो यहाँ पर ये I one current. Junction के बाद वाला जो वायर है वहाँ से आई टू करंट फ्लो कर रहा है तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया आई टू करंट। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें जंक्शन के नीचे वाला करंट, यहाँ पर I three current flow कर रहा है तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया I three current, ये I three current. Similarly जो जंक्शन पॉइंट है वो हमें ये वाला रीजन इंडिकेट कर रहा है, ये वाला जो, ये जो एम्प्टी रीजन है वो हमें इंडिकेट कर रहा है जंक्शन। तो यहाँ से I one current flow हो रहा है, यहाँ से आई टू करंट फ्लो हो रहा है और यहाँ से I three current flow हो रहा है। तो ये I one current और जो आई टू करंट और जो I three current है उसे हमें यहाँ पर कंप्यूट करना होगा। तो उसे कंप्यूट करने के लिए हमें कंसिडर करना होगा क्रॉस सेक्शनल एरिया, और वो क्रॉस सेक्शनल एरिया को कितने चार्ज क्रॉस कर रहे हैं हमें वो देखना होगा। हमें पता है करंट को फाइंड आउट करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग कंसिडर करते हैं क्रॉस सेक्शनल एरिया, और वो क्रॉस सेक्शनल एरिया को कितने चार्ज क्रॉस करते हैं हम लोग वो देखते हैं। अगर वो क्रॉस सेक्शनल एरिया को एक सेकंड में ज़्यादा से ज़्यादा चार्ज क्रॉस करते हैं तो उस केस में करंट ज़्यादा होता है। मगर हम लोग देखें कंडक्टर में किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया से किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम पर जो चार्ज क्रॉस कर रहे होगे उसकी जो डेंसिटी होती है वो सेम होती है, जिसके वजह से जो कंडक्टर होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया, ये वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया और ये वाला क्रॉस सेक्शनल एरिया। तीनों क्रॉस सेक्शनल एरिया से जो चार्जेस क्रॉस करेंगे उसकी जो डेंसिटी होगी वो सेम होगी। फॉर एग्जाम्पल अभी भी आपको नहीं समझा, यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये कंडक्टर, ये तो जैसे कि हमने डिस्कस किया था हर एक क्रॉस सेक्शनल एरिया के थ्रू जो चार्जेस क्रॉस करेंगे उसकी जो डेंसिटी होगी वो सेम होगी। अगर ऐसा नहीं होता है, फॉर एग्जांपल एक क्रॉस सेक्शनल एरिया को तीन चार्ज क्रॉस कर रहा है और दूसरे कोई क्रॉस सेक्शनल एरिया को पाँच छः चार्ज क्रॉस कर रहा है, तो उस केस में जो कंडक्टर होगा वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल नहीं रह जाएगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये वाला एग्जाम्पल, ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है ये क्रॉस सेक्शनल एरिया को टी टाइम में तीन चार्जेस क्रॉस कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं तीन इलेक्ट्रॉन क्रॉस कर रहे हैं। एट the same time ये वाला जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है उसको जो इलेक्ट्रॉन क्रॉस किया वो एक ही इलेक्ट्रॉन क्रॉस किया, तो ये वाले रीजन में क्या होगा, नेगेटिव चार्जेस का एक्यूमुलेशन होगा, मतलब ये वाले रीजन में जो नेगेटिव चार्ज होगा वो एक्यूमुलेट होते जाएगा। तो बेसिकली होगा क्या, ये वाला जो रीजन होगा वो नेगेटिवली चार्ज रीजन हो जाएगा, जो कि हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये रीजन हो जाएगा नेगेटिवली चार्ज रीजन। ये नेगेटिवली चार्ज रीजन क्या करेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स क्रिएट करेगा। वो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स की वजह से क्या होगा, ये वाले रीजन में जो इलेक्ट्रॉन आ रहे होंगे वो एक अपोजिशन फेस करेंगे, मतलब ये जो रीजन होगा वो इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स ऑफर करेगा इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को और सपोर्ट करेगा आउटगोइंग इलेक्ट्रॉन को, जिसके वजह से ये वाले रीजन में जो इलेक्ट्रॉन जो आ रहे होंगे वो नहीं आ पाएंगे, मगर ये वाले रीजन से जो इलेक्ट्रॉन जा रहे होंगे वो चले जाएंगे, जिसके वजह से होगा क्या, जो चार्जेस की जो डेंसिटी होगी वो अल्टीमेटली डिक्रीज़ करने लगेंगी और एट the last जो नेट चार्ज होगा वो होगा ज़ीरो और ये वाला जो रीजन होगा फिर से इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हो जाएगा।
तो जो चार्जेस का अगर एक्यूमुलेशन होता है अगर किसी भी रीजन में तो उस केस में इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स क्रिएट होगा, जिसके वजह से जो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन और जो आउटगोइंग इलेक्ट्रॉन होगा इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को अपोजिशन मिलेगा और जो आउटगोइंग इलेक्ट्रॉन होगा उसको सपोर्ट करेगा और नेगेटिव इन्फ्लुएंस वाला रीजन जिसके वजह से अल्टीमेटली जो चार्जेस की जो डेंसिटी होगी वो डिक्रीज़ करने लगेंगी और वो रीजन में नेट चार्ज ज़ीरो हो जाएगा। नेट चार्ज ज़ीरो होने की वजह से जो पर्टिकुलर जो रीजन होगा वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, यहाँ पर नेगेटिव चार्जेस का एक्यूमुलेशन है, यहाँ पर नेगेटिव चार्जेस एक्यूमुलेटेड है, जिसकी वजह से इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स बनेगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन फोर्स की वजह से ये क्रॉस सेक्शनल एरिया में जो ये वाले रीजन में जो इलेक्ट्रॉन आ रहे होंगे वो नहीं आ पाएँगे, मगर ये वाले रीजन से जो इलेक्ट्रॉन जा रहे होंगे वो चले जाएँगे, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी होगी वो कम होने लगेंगी। अल्टीमेटली नेट चार्ज ज़ीरो होगा, ये वाला रीजन न्यूट्रल हो जाएगा। Negatively charged region will resist incoming electron in cross sectional area and release the outgoing electron. Ultimately the conductor will become neutral. तो ऐसा नहीं हो सकता है कि जो एक क्रॉस सेक्शनल एरिया है अगर उसको तीन चार्ज क्रॉस कर रहा है तो दूसरे क्रॉस सेक्शनल एरिया को पाँच छः चार्ज क्रॉस करे, तो कंडक्टर में किसी भी इंस्टेंट ऑफ टाइम में किसी भी क्रॉस सेक्शनल एरिया को जो चार्जेस क्रॉस करेंगे उसकी जो डेंसिटी होगी वो सेम होगी। तो ये तो हमने डिस्कस किया जब करंट फ्लो होगा तो उस केस में क्या होगा। इनफैक्ट नॉर्मल टेम्परेचर के टाइम पे भी जो कंडक्टर होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने कंसिडर किया, यहाँ पर हमने कंसिडर किया, यहाँ पर हमने एज्यूम किया ये है कंडक्टर। ये कंडक्टर में क्या होगा, ये कंडक्टर में हो गए बहुत सारे एटम और सभी एटम में हो गए प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, और प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी सेम होगी, जिसकी वजह से वो जो एटम होगा वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। हैंस वो जो पर्टिकुलर रीजन है जहाँ पर वो जो एटम है वो रीजन जो होगा वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होगा। तो हम लोग मान लेते हैं जो मटेरियल है ये मटेरियल में है एटम और एटम में है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, और जो प्रोटॉन और जो इलेक्ट्रॉन दोनों की जो डेंसिटी है वो है सेवन। मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और जो नंबर ऑफ प्रोटॉन है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है माइनस सेवन और जो नंबर ऑफ प्रोटॉन है वो है plus seven. Minus seven Q plus seven Q, जिसकी वजह से जो नेट चार्ज होगा वो होगा ज़ीरो और जो रीजन होगा वो होगा न्यूट्रल रीजन। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये इनफाइनाइटेसिमल रीजन, ये इनफाइनाइटेसिमल रीजन में है एटम और वो एटम में है प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, और नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ये वाले रीजन में जो है उसकी जो डेंसिटी है वो सेम है, जो कि है माइनस सेवन और प्लस सेवन। तो अभी होगा क्या, थर्मल एक्साइटेशन की वजह से होगा क्या, जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाएगा। तो ये वाले रीजन में जो एटम है, ये वाले रीजन में जो एटम है उसका कुछ जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो फ्री इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो जाता है। लेट्स से जो दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो फ्री इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो जा रहे हैं, जिसके वजह से होगा क्या, वो जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गए वो वैलेंस शेल को लीव कर देंगे, फ्रीली मूव करने लगेंगे कंडक्टर में। हैंस वो जो एटम होगा उसमें पाँच इलेक्ट्रॉन बचेंगे और सात प्रोटॉन बचेंगे, जिसके वजह से ये वाला जो रीजन होगा वो अभी पॉजिटिवली चार्ज रीजन बन जाएगा।
मगर ये जो रीजन है, ये रीजन में जो एटम है उसके अक्रॉस भी हो गया एटम, तो वो जो एटम हो गए वो एटम के भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल के साथ लूजली बाउंडेड हो गए। तो होगा क्या, यहाँ पर ये वाले रीजन में जो एटम है उसके जो सराउंडिंग एटम है वो सराउंडिंग एटम का कोई जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा फिर इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट हो जाएगा और फिर रैंडमली मूव करने लगेगा, और फिर ये वाले रीजन में जो एटम है उसके साथ आके कर जाएगा कलाइड। कलीजन के बाद क्या होगा, ये वाले रीजन में जो एटम है, ये वाले रीजन में जो एटम है वो जो एटम होगा वो इलेक्ट्रॉन को कर लेगा एब्जॉर्ब। एब्जॉर्प्शन के वजह से होगा क्या, ये जो एटम होगा इसको अगेन फिर से दो इलेक्ट्रॉन मिल जाएंगे और अल्टीमेटली नंबर ऑफ प्रोटॉन और जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दोनों की जो डेंसिटी होगी वो सेम होगी। हेंस ये जो रीजन होगा वो न्यूट्रल रीजन बन जाएगा। तो कुछ इस तरीके से जो कंडक्टर होता है वो हमेशा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है, चाहे नॉर्मल टेम्परेचर हम लोग कंसिडर करें या फिर कंडक्टर में जब करंट फ्लो भी हो रहा होता है तो उस केस में जो कंडक्टर होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। तो इसका मतलब ये, ये वाले क्रॉस सेक्शनल एरिया को जितना चार्ज क्रॉस करेगा ये वाले क्रॉस सेक्शनल एरिया को भी उतना चार्ज क्रॉस करेगा। मान लेते हैं ये वाले क्रॉस सेक्शनल एरिया को क्यू वन चार्ज क्रॉस कर रहा है तो इसका मतलब ये वाले क्रॉस सेक्शनल एरिया को भी सेम चार्ज क्रॉस करेगा। लेट से क्यू टू, ये वाला जो क्रॉस सेक्शनल एरिया उसको भी सेम चार्ज क्रॉस कर रहा है वो है क्यू थ्री। तो हम लोग बोल सकते हैं जो क्यू वन चार्ज और जो क्यू टू चार्ज और जो क्यू थ्री चार्ज होगा वो सेम होगा। तो हम लोग बोल सकते हैं Q one charge equal to Q two charge plus Q three charge. मतलब ये क्रॉस सेक्शनल एरिया को टी टाइम में क्यू वन चार्ज क्रॉस कर रहा है, एट the same time ये वाले क्रॉस सेक्शनल एरिया को भी सेम चार्ज क्रॉस कर रहा है, एट the same time ये वाले क्रॉस सेक्शनल एरिया को भी सेम चार्ज क्रॉस कर रहा है। टी टाइम में क्यू थ्री चार्ज ये वाले क्रॉस सेक्शनल एरिया को क्रॉस कर रहा है। तो हम लोग बोल सकते हैं क्यू वन चार्ज बराबर में होगा Q two charge plus Q three charge के। अभी हम लोग ये वाला जो पूरा जो रिलेशन है इसको अभी हम लोग डिवाइड कर देंगे टी के साथ। डिवाइडिंग इक्वेशन बाय टी, तो हमें मिल जाएगा Q one divided by T equal to की sign as it is Q two divided by T, फिर उसके बाद ये Q three divided by T. अगर हम लोग देखें करंट का मतलब ये होता है charge flown divided by unit time, I is equal to Q divided by T. तो हम लोग Q one divided by T उसके जगह पुट कर देंगे I one, Q two divided by T वो बराबर में होगा आई टू के, और Q three divided by T वो होगा I three के। तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं जो Q one divided by T वो बराबर में होगा I one के, Q two divided by T वो होगा आई टू के, Q three divided by T T ये होगा I three के। तो यहाँ पर ये जो इक्वेशन हमें जो मिला I one is equal to I two plus I three, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये जो इक्वेशन है ये इक्वेशन को ही हम लोग बोलते हैं Kirchhoff's Current law, मगर यहाँ पर हमने के सी एल को कंसिडर किया बिना साइन कन्वेंशन के साथ। यहाँ पर ये जो I one current है वो कौन सा करंट है, ये I one current ये जंक्शन पर आ रहा है जिसको हम लोग बोलेंगे इनकमिंग करंट। ये जो आई टू करंट और ये जो I three current ये कौन सा करंट है, ये आई टू करंट ये जंक्शन से जा रहा है और ये जो I three current है वो भी ये जंक्शन को छोड़ के जा रहा है। तो यहाँ पर ये जो आई टू करंट और जो I three current है वो आउटगोइंग करंट है और ये जो आउटगोइंग करंट है ये बराबर में इनकमिंग करंट के जो कि I one current है। तो हम लोग बोल सकते हैं जो इनकमिंग करंट होगा वो बराबर में होगा आउटगोइंग करंट के।
तो जो Kirchhoff's Current law का जो स्टेटमेंट है वो हमें यही बोलता है, जो इनकमिंग करंट और जो आउटगोइंग करंट दोनों का जो सम होता है वो बराबर होता है। Sum of the incoming current is equal to sum of the outgoing current. मगर यहाँ पर ये वाला जो इक्वेशन है Kirchhoff's Current law का, इसको हमने कंसिडर किया बिना साइन कन्वेंशन के साथ। ये जो इक्वेशन है उसको हमने कंसिडर किया बिना साइन कन्वेंशन के साथ। मगर जब भी हम लोग के सी एल का न्यूमेरिकल सॉल्व कर रहे होंगे तो उस केस में हमें कंसिडर करना होगा साइन कन्वेंशन। साइन कन्वेंशन के साथ ही हमें जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम होगा उसे हमें सॉल्व करना होगा। तो यहाँ पर हम लोग साइन कन्वेंशन क्यों कंसिडर करते हैं, या फिर हम लोग बोल सकते हैं जो के सी एल होता है वो एप्लीकेबल होता है साइन कन्वेंशन के साथ। तो हम लोग साइन कन्वेंशन क्यों कंसिडर करते हैं? तो जो साइन कन्वेंशन होता है वो हमें इंडिकेट करता है इनकमिंग और जो आउटगोइंग करंट है उसके इफेक्ट को, या फिर बोल सकते हैं उसके इन्फ्लुएंस को। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर हम लोग देखें, ये जो सेम फिगर है उसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया। यहाँ पर ये वाला रीजन हमें इंडिकेट कर रहा है जंक्शन, यहाँ पर ये वाला वायर, फिर उसके बाद यहाँ पर ये वाला वायर जिसमें से I three current flow कर रहा है, और यहाँ पर ये वाला वायर जिसमें से आई टू करंट फ्लो कर रहा है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये वाला जो वायर है जिसमें से जो I one current flow कर रहा है, मान लेते हो जो I one current है वो टेन एम्पियर है, और ये वाला वायर जिसमें जो आई टू करंट फ्लो कर रहा है वो उसको मान लेते हैं वो एट एम्पियर है, I two current eight ampere के बराबर में। सिमिलरली ये वाला जो कर, ये वाला जो वायर है जिसमें जो I three current flow कर रहा है उसको हम लोग मान लेते हैं वो जो I three current है वो टू एम्पियर के बराबर में, जो I three current है वो टू एम्पियर के बराबर में। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये, ये हमने कंसिडर किया जंक्शन पॉइंट, ये जो पर्टिकुलर जो रीजन होगा वो हमें इंडिकेट करेगा जंक्शन। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो हम लोग करंट कंसिडर कर रहे हैं वो कौन सा करंट है, पॉजिटिव चार्ज का फ्लो है या फिर नेगेटिव चार्ज का फ्लो है। हम लोग कन्वेंशनल करंट कंसिडर कर रहे हैं या फिर नॉन कन्वेंशनल करंट कंसिडर कर रहे हैं। ऑब्वियसली हम लोग यहाँ पर कंसिडर करते हुए आ रहे हैं कन्वेंशनल करंट। हमने डिस्कस किया था पहले वाले वीडियो में, इलेक्ट्रिक करंट के वीडियो में, कि हम लोग जितना कन्वेंशनल करंट को प्रायोरिटी देते हैं, पॉजिटिव चार्ज के फ्लो को प्रायोरिटी देते हैं, उतना हम लोग नॉन कन्वेंशनल करंट को प्रायोरिटी नहीं देते। तो जब भी हम लोग नेटवर्क या फिर सर्किट के प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे तो उस केस में हम लोग कंसिडर करेंगे कन्वेंशनल करंट, मतलब पॉजिटिव चार्जेस का फ्लो। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें ये जो टेन एम्पियर करंट है, यहाँ पर ये जो टेन एम्पियर करंट है वो हमें इंडिकेट कर रहा है इनकमिंग करंट, और यहाँ पर ये है जंक्शन। तो हम लोग बोल सकते हैं जो इनकमिंग करंट होगा वो हमें इंडिकेट करेगा पॉजिटिव चार्जेस का जो एक्यूमुलेशन है वो इंक्रीज़ कर रहा है। टेन एम्पियर करंट ये जंक्शन पर आ रहा है, इसका मतलब जो पॉजिटिव चार्ज का जो एक्यूमुलेशन है वो इंक्रीज़ कर रहा है। और एट एम्पियर करंट ये जंक्शन को छोड़ के जा रहा है, इसका मतलब जो पॉजिटिव चार्ज का जो एक्यूमुलेशन है वो डिक्रीज़ कर रहा है और जो नेगेटिव चार्ज का जो एक्यूमुलेशन है वो इंक्रीज़ कर रहा है। सिमिलरली यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो टू एम्पियर करंट है वो ये जंक्शन को छोड़ के जा रहा है, इसका मतलब जो पॉजिटिव चार्ज का जो एक्यूमुलेशन है वो डिक्रीज़ कर रहा है और जो नेगेटिव चार्ज का जो एक्यूमुलेशन है वो इंक्रीज़ कर रहा है। और इनकमिंग करंट के लिए जो पॉजिटिव चार्ज का जो एक्यूमुलेशन होगा वो इंक्रीज़ करेगा।
तो इसलिए हम लोग इनकमिंग करंट के लिए कंसिडर करेंगे पॉजिटिव साइन और जो आउटगोइंग करंट होगा उसके लिए हम लोग कंसिडर करेंगे नेगेटिव साइन क्योंकि जो आउटगोइंग करंट है, ये आई टू करंट और I three current जिसको हमने यहाँ पर कंसिडर किया I three current two ampere I two current eight ampere तो ये जो आउटगोइंग करंट है वो ये जंक्शन को छोड़ के जा रहे हैं। करंट जंक्शन को छोड़ के जा रहा है मतलब जो पॉजिटिव चार्ज का जो फ्लो है वो ये जंक्शन को छोड़ के जा रहा है। इसका मतलब ये जंक्शन पर जो पॉजिटिव चार्जेस का जो एक्यूमुलेशन होगा वो डिक्रीज़ करेगा आउटगोइंग करंट के लिए। तो आउटगोइंग करंट के साथ हम लोग कंसिडर करेंगे साइन कन्वेंशन नेगेटिव साइन। तो यहाँ पर ये जो टेन एम्पियर होगा वो होगा प्लस टेन एम्पियर और ये जो एट एट एम्पियर होगा वो होगा माइनस एट एम्पियर और जो टू एम्पियर होगा वो होगा माइनस टू एम्पियर। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें, हमने I one current को कंसिडर किया ten ampere, I two current को हमने कंसिडर किया एट एम्पियर और जो I three current है उसको हमने कंसिडर किया टू एम्पियर। तो I one current, I two current और जो I three current तीनों का अगर हम लोग एल्जेब्रिक सम कंसिडर करें तो वो ज़ीरो के बराबर में होगा। हमें एल्जेब्रिक सम ऐसा ही नहीं कंसिडर करना है, हमें एल्जेब्रिक सम साइन कन्वेंशन के साथ कंसिडर करना है। अगर हम लोग साइन कन्वेंशन के साथ अगर एल्जेब्रिक सम कंसिडर करते हैं तो उस केस में जो एल्जेब्रिक सम होगा वो ज़ीरो के बराबर में होगा, वरना एल्जेब्रिक सम ज़ीरो के बराबर में नहीं होने वाला। तो यहाँ पर हमें कंसिडर करना होगा साइन कन्वेंशन। तो सबसे पहले हम लोग I one plus I two plus I three equal to zero उसकी वैल्यू को हम लोग पुट करेंगे, फिर हम लोग कंसिडर करेंगे sign convention. I one ten ampere के बराबर में, आई टू बराबर में एट एम्पियर के और जो I three है वो बराबर में टू एम्पियर के। मान लेते हैं ये जो I one है वो टेन एम्पियर के बराबर में और जो आई टू है वो एट एम्पियर के बराबर में और जो I three है वो है टू एम्पियर के बराबर में। तो यहाँ पर I one, I two, I three तीनों की वैल्यू पुट कर दी और तीनों का जो एल्जेब्रिक सम है वो ज़ीरो के बराबर में होना चाहिए। अभी हम लोग कंसिडर करेंगे साइन कन्वेंशन। एट एम्पियर के साथ हमें माइनस साइन कंसिडर करना होगा और टू एम्पियर के साथ माइनस साइन कंसिडर करना होगा क्योंकि दोनों आउटगोइंग करंट है। तो हमें मिल जाएगा minus eight ampere plus minus two equal to zero. तो हमें मिल जाएगा ten minus eight minus two equal to zero. Ultimately minus eight minus two हो जाएगा minus ten, ten minus ten is equal to zero. तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें जो एल्जेब्रिक सम है करंट का वो ज़ीरो के बराबर में जब हमने साइन कन्वेंशन कंसिडर किया तो। तो यहाँ पर ये वाला जो रिलेशन होता है वो साइन कन्वेंशन के साथ एप्लीकेबल होता है। तो हम लोग क्या करें, हमने पहला सबसे पहला I one current को कंसिडर किया, आई टू करंट को कंसिडर किया और I three current को हमने कंसिडर किया साइन कन्वेंशन के साथ। फिर तीनों का हमने एल्जेब्रिक सम निकाला जो कि ज़ीरो के बराबर में, जो कि हमें ये स्टेटमेंट भी बोलता है Kirchhoff's Voltage Current law का, algebraic sum of the current meeting at a point, मतलब या फिर बोल सकते हैं जंक्शन पर जो एल्जेब्रिक सम होगा करंट का, कौन से करंट का, यहाँ पर कौन सा करंट पूछा गया है, इनकमिंग करंट का और जो आउटगोइंग करंट का, जो एल्जेब्रिक सम होगा जंक्शन पर वो ज़ीरो के बराबर में होगा। यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये जंक्शन, यहाँ पर हमने कंसिडर किया जंक्शन, ये पॉइंट के साथ चार वायर कनेक्टेड है। तो ये पॉइंट पर जो इनकमिंग करंट है वो है प्लस टू और प्लस थ्री इनकमिंग करंट है। हमने प्लस टू प्लस थ्री क्यों कंसिडर किया, क्योंकि जो टू और जो थ्री है वो इनकमिंग करंट है और इनकमिंग करंट के लिए हम लोग कंसिडर करते हैं प्लस साइन।
और जो आउटगोइंग करंट है वो है माइनस टू और माइनस थ्री। आउटगोइंग करंट के लिए हमने माइनस साइन क्यों कंसिडर किया, इसके बारे में हमें बहुत अच्छी तरीके से पता है। तो यहाँ पर ये जंक्शन पर जो इनकमिंग करंट और जो आउटगोइंग करंट, ये जंक्शन पर इनकमिंग करंट और जो आउटगोइंग करंट का जो एल्जेब्रिक सम होगा वो ज़ीरो के बराबर में होगा। तो plus three plus two minus three minus two five minus five equal to zero, जो कि हमें ये वाला स्टेटमेंट भी बोलता है। Algebraic sum of the current, incoming current and outgoing current at a point or at a junction in an electric circuit always remains zero, जिसको हम लोग ऐसा भी बोलते हैं sum of the incoming current at a junction is equal to sum of the outgoing current at a junction. तो यही होता है Kirchhoff's Current law. अभी हम लोग कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे KCL के। आई होप आपको KCL का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो अभी हम लोग न्यूमेरिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमने कंसिडर किया ये जंक्शन, ये जंक्शन पर जो I one current है वो इनकमिंग करंट है, आई टू करंट भी इनकमिंग करंट है, जो I three current है वो आउटगोइंग करंट है और जो आई फोर करंट है ये हमें फाइंड आउट करना है और बाकी सब करंट की वैल्यू हमें दी गई है। I one current है two ampere, I three current है minus one ampere, I two current है plus three ampere. I one current plus two ampere और I two current plus three ampere, क्योंकि जो करंट है वो इनकमिंग करंट है। I three current minus one ampere क्योंकि ये आउटगोइंग करंट है। आई फोर करंट यहाँ पर हमें कंप्यूट करना है। तो as per the Kirchhoff's law, Kirchhoff's Current law, I one current plus I two current plus I three current plus I four current सभी का एल्जेब्रिक सम जीरो के बराबर में होगा। जीरो के बराबर में तब होगा जब हम लोग साइन कन्वेंशन कंसिडर करेंगे। तो अभी हम लोग साइन कन्वेंशन कंसिडर करेंगे टू प्लस थ्री प्लस फिर उसके बाद I three की जगह minus one ampere plus I four is equal to zero, five plus minus one plus I four equal to zero, five minus one plus I four is equal to zero, five minus one हो जाएगा four ampere plus I four is equal to zero. ये जो फोर एम्पियर होगा इसको हम लोग इक्वल टू के राइट हैंड साइड पे ले लेंगे तो हमें मिल जाएगा I four is equal to minus four ampere. तो यहाँ पर हमें माइनस साइन मिल रही है, इसका मतलब जो करंट है वो है आउटगोइंग करंट। तो जो करंट का जो डायरेक्शन होगा ये जंक्शन से आउटगोइंग होगा। अगर यहाँ पर अगर हमें प्लस साइन मिलती तो इसका मतलब जो करंट का जो डायरेक्शन होता वो ये जंक्शन पर इनकमिंग करंट होता। मगर जबकि जो करंट है ये आउटगोइंग करंट है और ये ऑब्वियसली हमें नेगेटिव साइन भी ये इंडिकेट कर रही है कि जो करंट है वो आउटगोइंग करंट है। तो कुछ इस तरीके से जो आई फोर करंट होगा वो बराबर में होगा माइनस फोर एम्पियर के। तो कुछ इस तरीके से Kirchhoff's Current law का यूज़ करते हुए हम लोग इलेक्ट्रिक सर्किट में जो करंट है उसको कंप्यूट कर सकते हैं।